हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ सभी फ्रेंड्स अच्छे होंगे। दरअसल दोस्तों, जैसा कि आप सभी फ्रेंड्स जानते हैं, मिसाइलों की दुनिया में भारत एक बेताज बादशाह बनता जा रहा है। दरअसल दोस्तों, भारतीय मिसाइल टेक्नोलॉजी का मुकाबला कहीं ना कहीं सीधा सीधा अमेरिकन मिसाइलों के साथ किया जा रहा है। दरअसल दोस्तों, भारत जिस तरीके से मिसाइल टेक्नोलॉजी में एक से बढ़कर एक कारनामे हासिल कर रहा है, दरअसल दोस्तों कुछ इसी तरीके की हैरान कर देने वाली न्यूज़ निकल कर सामने आ रही है, जिससे पूरी दुनिया हैरान है और पूरी दुनिया भारत की इस बात पर यकीन करने को तैयार नहीं है। दरअसल दोस्तों, जबकि भारत की DRDO ने खुद इस बात का ऐलान किया है कि भारतीय DRDO ने टेस्ट एंड परीक्षण कर इस मिसाइल को हर जगह पे खरा पाया है। दरअसल दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही है भारत की Akash NG मिसाइल सिस्टम की। दरअसल दोस्तों, सारा विवाद यहाँ से शुरू हुआ जब DRDO ने इस बात का ऐलान किया कि भारत की जो Akash NG मिसाइल है, इसकी जो रेंज है वो 30 किलोमीटर है। लेकिन दोस्तों, पूरी दुनिया इस बात को मानने को तैयार नहीं है, क्योंकि दोस्तों खुद चाइना और रसिया के रक्षा विशेषज्ञ और जानकारों का ये मानना है कि भारत की जो Akash NG मिसाइल है, इसकी रेंज 30 किलोमीटर ना होकर बल्कि 80 किलोमीटर है। यदि दोस्तों Akash NG मिसाइल की बात की जाए तो बराक 8 मिसाइल की तुलना में इस मिसाइल सिस्टम में एक बड़ा मोटर लगा हुआ है, क्योंकि दोस्तों इस बात से पूरी दुनिया अवगत है कि भारत की जो Akash NG मिसाइल है उसकी जो रेंज है वो करीब 25 किलोमीटर है। तो केवल 5 किलोमीटर रेंज बढ़ाने के लिए भारत इस मिसाइल का परीक्षण क्यों करेगा? वहीं दोस्तों रक्षा के जो कुछ रक्षा विशेषज्ञ और मिसाइलों के जानकार है, उनका मानना है कि भारत की Akash NG मिसाइल का जिस तरीके का डिजाइन है और इसमें जिस तरीके की एरोडायनेमिक और इसका साइज और इसमें जो बड़ा मोटर लगा हुआ है, उसके मुताबिक इस मिसाइल की जो मारक क्षमता होगी वो कम से कम 70 से 80 किलोमीटर हो सकती है। और वहीं दोस्तों इसकी दूसरी खासियत की बात की जाए तो भारत की जो Akash NG मिसाइल है वो दुश्मन के एक ही बार में 10 टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम है। हालांकि दोस्तों इसमें कोई दो राय नहीं है कि भारत की जो Akash NG मिसाइल है इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो काफी ज्यादा अति एडवांस मानी जाती है। लेकिन दोस्तों अब इस सुपर एडवांस मिसाइल की रेंज और रफ्तार दोनों ही एक रहस्य बन चुकी है। बाकी इस पूरी घटनाक्रम को लेकर आपके क्या विचार है कमेंट्स कर जरूर बताएं। चैनल पे अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल की गहराइयों से धन्यवाद। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे साथ मिलकर यदि आप भी काम करना चाहते हैं तो कमेंट्स कर अपनी डिटेल्स जरूर दें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।